Hello friends, welcome back to channel Sandeep Kumar Soni. आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज जीएम बनने की कहानी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि मैंने अभी लेटेस्ट एक वीडियो पोस्ट, पोस्ट किया था फ्रेंड, उसमें मुझे बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि हम कंपनी के अंदर जीएम कैसे बन सकते हैं ना। एक क्यूरियोसिटी है, जैसे उस वीडियो में मैंने बताया था कि जीएम की सैलरी कितनी है, टॉप फाइव कंपनीज की मैंने जीएम की सैलरी बताई थी। अभी रिसेंट में दो तीन दिन पहले मैंने वीडियो पोस्ट किया था, राइट। बहुत सारे लोगों को काफ़ी अच्छा लगा वीडियो, और अच्छा लगना भी चाहिए जिसको इस फील्ड के अंदर जाना है। सिंपल सी बात है, हमारे माइंड के अंदर बहुत सारी क्यूरियोसिटी होती है कि मैं एनएसएम कैसे बनूंगा, जीएम कैसे बनूंगा बनूंगा अगर मैं फार्मा प्रोफेशन के अंदर काम कर रहा हूँ, या फिर मैं प्रमोशन कैसे लूंगा, कौन से स्टेप्स होते हैं। तो यहाँ पे मैं ब्रीफ में बताऊंगा, डिटेल में नहीं, ब्रीफ में आपको बताऊंगा कि अगर आप किसी कंपनी के जीएम बनने का ख्वाब देखते हैं तो वो कैसे पूरा हो सकता है। <laughs> और ये फ्रेंड इतना आसान नहीं होता है किसी भी सीनियर पोस्ट के ऊपर काम करके आ, काम करना वहाँ पे, क्योंकि जिससे जैसे आप सीनियर होते जाएंगे, चाहे वो कोई सी भी इंडस्ट्री हो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, आपके ऊपर ना कंटिन्यूसली जो होता है रेस्पॉन्सिबिलिटी वो बढ़ती जाती है। मीन्स आप सीनियर पोस्ट हैं, सीनियर पोस्ट पे हैं, मीन्स ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, या आपको सीनियर पोस्ट पे किसी पे जाना है, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनना है, ठीक है। तो शुरू से शुरू करते हैं कि कैसे कैसे कौन से स्टेप्स होते हैं जिसके थ्रू हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो जो लोग भी जीएम बनना चाहते हैं किसी भी कंपनी के अंदर, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर या अदर इंडस्ट्री के अंदर, प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम होता है। हर एक कंपनी का जीएम फ्रेंड मेडिकल रैप मतलब फार्मा के अंदर बेसिकली मेडिकल रैप से ही अपना कैरियर स्टार्ट करता है, चाहे वो किसी भी कंपनी का जीएम हो, मतलब अच्छी टॉप कंपनीज की जीएम होंगे तो भी, मतलब यहाँ की जो स्टार्टिंग है वो मेडिकल रैप से ही स्टार्ट होती है। तो पहला स्टेप जो है वो मेडिकल रैप ही है। मेडिकल रैप जैसे जैसे अपने अंदर फ्रेंड आप लीडरशिप स्किल्स को डेवलप करते जाते हैं, वैसे वैसे आपका प्रमोशन होता चलता जा, चला जाता है। अब ये प्रमोशन कितने टाइम में होता है, प्रमोशन डिपेंड करता है आपके अंदर लीडरशिप स्किल्स कितनी डेवलप हुई है और कितना फास्ट आप लर्निंग कर रहे हैं, एज वेल एज जो आपकी परफॉर्मेंस है वो आपके लर्निंग को सपोर्ट कर रहा है। ऐसा नहीं कि आप बोले सर मेरे पास तो बड़े लीडरशिप स्किल है, बहुत सारी चीज़ें मुझे आती है, लेकिन फील्ड में क्या है, आपका जो परफॉर्मेंस है, टारगेट अचीवमेंट, वो तो प्रॉपर आ ही नहीं रहा है, <laughs> ठीक है। इसका मतलब आपकी जो आप बोल रहे हैं ना, वो आपकी जो वर्क है वो उसको मैच करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बोल कुछ और रहे हो, मैच ना करें। तो सिंपल सी बात है friend, as a medical rep आपकी परफॉर्मेंस भी अच्छी होनी चाहिए, साथ ही साथ आपके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। तो आप यहाँ से एबीएम बन जाते हैं, प्रमोशन हो जाता है। हार्डली अगर कोई अच्छा मेडिकल रैप काम करता है तो थ्री टू फाइव ईयर के अंदर उसको प्रमोशन ले लेना चाहिए, ठीक है। लेट नहीं करना चाहिए, थ्री टू फाइव ईयर के अंदर प्रमोशन ले लेना चाहिए।
प्रमोशन लेने के बाद पहला स्टेप आप मैनेजरियल पोजीशन पे आप पहुंच जाते हैं। अब आपको टीम हैंडलिंग आनी चाहिए, तभी आप इस पोस्ट पे सर्वाइव कर पाएंगे, अदरवाइज इस पोस्ट पे आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आपको team handling as well as team management and motivate करना पीपल को आना चाहिए, एक टीम से एक टीम की तरह वर्क लेना आना चाहिए। इसके बाद दूसरा जो स्टेप होता है वो होता है आरएसएम का, रीजनल सेल्स मैनेजर का, ठीक है। अलग अलग कंपनी में अलग अलग नाम हो सकते हैं, तो यहाँ भी लगभग लगभग तीन साल का टाइम पीरियड लग सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो टाइम पीरियड लगेगा इसमें कौन सी लर्निंग आपके साथ में होनी चाहिए, आपको जो लीडर्स है ना उनको मैनेज करना आना चाहिए। इसके पहले तो आपको लीडरशिप स्किल चाहिए होती है, बट जब आरएसएम बन जाते हैं तो आपको लीडर्स को मैनेज करना आना चाहिए। मीन्स आपके अंदर लीडर्स को हैंडल करने की कैपेसिटी डेवलप करनी पड़ेगी आपको, ताकि आप लीडर्स को हैंडल कर सके। इसके ऊपर जो नेक्स्ट प्रमोशन है वो कंट्रोल आप लीडर्स ऑफ लीडर में पहुंच जाते हैं। मीन्स आप जेडबीएम बन जाते हैं, आपके पास पूरा जोन आ जाता है। अब ये आरएसएम भी तीन साल में, कोई भी एबीएम से आरएसएम बनने में तीन से पाँच साल का टाइम भी लगता है। हर एक फेज के अंदर तीन से पाँच साल का टाइम पीरियड है स्लैब, लगभग लगभग इतना लग जाता है अगर आप अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और आप पॉजिटिव हैं। आज के फार्मा के टाइम पे देखें कॉम्पिटिटिव है तो बहुत सारे लोग वहां तक जाने की सिर्फ सोचते हैं, उसके अकॉर्डिंग वर्क नहीं करते हैं। लेकिन आपके यहाँ पे निगेटिव इन्वायरमेंट बहुत है स्प्रेड, मार्केट के अंदर हर किसी को देखेंगे तो बुराई करता मिलेगा। तो लगभग लगभग अस्सी नाइन्टी परसेंट तो ऐसे ही लोग होते हैं जो कि फार्मा की बुराई करते हैं, तो वो तो ऐसे छट जाते हैं क्योंकि वो आगे जा ही नहीं सकते, ठीक है। जिसको फील्ड ही बुरा लग रहा है तो आगे ग्रोथ की तो सोच ही नहीं सकता है। तो अस्सी नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे बाहर हो जाते हैं, सिर्फ फाइव टेन परसेंट होते हैं जो ऊपर जाते हैं, जिनको कुछ यहाँ पे स्कोप दिखता है या लगता है कि नहीं मैं यहाँ पे मैं कुछ कर सकता हूँ, अंडरस्टैंड, जिसके अंदर ये गट फीलिंग आती है नहीं मैं यहाँ पे कुछ करूंगा, वो लोग फिर आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो फिर जेडएसएम बन जाते हैं। लगभग लगभग एमआर से जेडएसएम बनने में आपका दस साल का टाइम ऑलमोस्ट चला जाता है फ्रेंड। एंड ये जो मैं ले रहा एक आइडियल टाइम ले रहा हूँ, कम ज़्यादा भी हो सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है एनएसएम का, ठीक है। एनएसएम भी आपको जेडबीएम बनने के बाद तीन से पाँच साल के अंदर आप एज ए एनएसएम प्रमोशन आपका हो सकता है, अगर आपके अंदर वो क्वालिटीज़ हैं, आपको लगता है कि नहीं एक कंट्री को आप हैंडल कर सकते हैं, ठीक है, लीडर्स ऑफ लीडर्स को हैंडल कर सकते हैं, आप उनको मैनेज कर सकते हैं, एज वेल एज आप टास्क डिजाइन कर सकते हैं, आप खुद की स्ट्रेटजी बना सकते हैं। इसके पहले के नीचे के जो स्टेप्स हैं ना, चाहे आरएसएम हो या फिर जेडएसएम हो, ये ज़्यादातर मोस्ट ऑफ the लोग क्या करते हैं, ये जो कंपनी से स्ट्रेटजी आती है उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। अपनी स्ट्रेटजी बहुत ही रेयर केस में, बट कंपनी की स्ट्रेटजी को फॉलो करा के बिजनेस जनरेट करते हैं। अब आप एनएसएम लेवल पे जब पहुंच जाते हैं तब आपको खुद स्ट्रेटजी डिजाइन करनी पड़ती है, सेल जनरेट करने के लिए, पीपल मैनेजमेंट करने के लिए, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो मैनेज करने के लिए, ठीक है। इसके पहले आप प्रोडक्ट पोर्टफोलियो मैनेज नहीं कर रहे होते हैं, जिस जेडबीएम लेवल पे कोई प्रोडक्ट पोर्टफोलियो मैनेज नहीं होता, बट एनएसएम लेवल पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को मैनेज करना। मींस कौन सा ब्रांड लॉन्च करना है, किसको स्टॉप करना है, किसका साइज रिड्यूस करना है, किसका साइज बढ़ाना है, ये सारी प्रोडक्ट की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर आ जाती है।
फिर आपको चार पाँच साल का, जैसे तीन से पाँच साल यहाँ भी वही टाइम पीरियड होता है, आपको जैसे एक्सपीरियंस हो जाता है और आपके अंदर वो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को मैनेज करना आ जाता है, आपको बिजनेस की समझ जाती है, आपको प्रॉफिट लॉस समझ में आता है, ठीक है, आपको कहाँ से प्रॉफिटेबिलिटी हो सकती है, किसी ऑर्गेनाइजेशन को नेक्स्ट लेवल पे कैसे लिया लेके जा सकते हैं, एज वेल एज आपके अंदर जो है एक दूरदर्शिता अगर आपके अंदर आ जाती है, मतलब विजन विजन्स आपके अंदर जाते हैं, फ्यूचर में क्या होने वाला है आप उसको ऑब्जर्व करके पहले से बता पा रहे हैं कंपनी को कि फ्यूचर में ऐसा ट्रेंड आएगा, इधर जाएगा उधर जाएगा, ये हो सकती है वो चीज़ें हो सकती हैं। इस तरह से विजनरी स्किल्स आपके पास में अगर आ जाता है एज ए एनएसएम, तो आप जीएम के लिए फिर एलिजिबल हो जाते हैं, आप जीएम बन जाते हैं, ठीक है, किसी भी कंपनी का। एज ए जीएम जो मेजर फोकस होता है फ्रेंड, वो होता है कंपनी को एक विजन देना, एक वे दिखाना जिसके थ्रू कंपनी आगे बढ़ सके, अब कंपनी एक्सपांड कर सके, नए नए वे सर्च कर सके जिसके थ्रू कंपनी का रेवेन्यू बढ़ सके, कंपनी की ब्रांडिंग हो सके, कंपनी का नाम हो, ठीक है। एज ए जीएम ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, पर प्लस पूरी टीम को साथ लेके चलना, पूरे जीएम जीएम में भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज हैं एक्चुअली। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट जीएम जो कंपनी हेड होता है वो भी जीएम होता है, लेकिन किसी डिवीजन का हेड को भी डिवीजन हेड बोल, डिविजनल हेड कहीं भी बोला जाता है, कई बार डीजीएम बोला जाता है, ठीक है, डी, डिप्टी जनरल मैनेजर। तो कई बार जीएम बनने से बीच में एक डीजीएम का पोस्ट क्रिएट कर देती है कंपनी, लेकिन ये हर कंपनी में ऐसा होगा ऐसा कोई गारंटी नहीं है। एनएसएम के बाद डायरेक्ट जीएम भी हो सकता है। ये पोस्ट क्रिएशन कंपनी के मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि कंपनी कैसे क्रिएट करती है पोस्ट। तो डीजीएम से फिर आप जीएम के लिए जा सकते हैं। जीएम का मतलब होता है कि पूरी कंपनी को हैंडल करना, अंडरस्टैंड, पूरी कंपनी को, अगर कंपनी के अंदर दस डिवीजन हो, दसों डिवीजन को हैंडल करना। लेकिन कई कंपनीज ऐसी भी हो सकती हैं जहां ये जीएम वाली पोस्ट हो ही ना, सब डीजीएम हो और डीजीएम सीधे एमडी को रिपोर्ट कर रहे हैं। एमडी एक ही आदमी हो सकता है, वो होता है कंपनी का मालिक। हाँ, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि वो कंपनी का मालिक ही एमडी हो, लेकिन एमडी के अंदर उसके अंदर कैपेबिलिटीज हैं, वो एमडी की तरह वर्क कर सकता है। तो डेफिनेट सी बात है, कंपनी का मोस्ट ऑफ द कंपनी में कंपनी का जो एमडी होता है वो कंपनी का मालिक ही होता है, मैक्सिमम केसेस में ऐसा देखा गया है, ठीक है। तो ये थे स्टेप्स फ्रेंड जिसके थ्रू ना आप किसी भी कंपनी के जीएम बन सकते हैं। ये तो मैंने स्टेप बताया कितने साल में प्रमोशन ले कहाँ कहाँ जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स आपको शेयर करना चाहूँगा। अगर आप रियली आपके अंदर जील है कि नहीं मुझे इस प्रोफेशन के अंदर, फार्मा प्रोफेशन के अंदर आगे जाना है और जीएम बनना है, तो कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं जिसको अगर आप मानते हैं, फॉलो करते हैं अपनी लाइफ के अंदर फ्रेंड, तो जीएम बन सकते हैं। It is not a very tough, ठीक है। आ, पहला स्टेप तो यह है कि आपको अपने माइंड से वो शोर को हटाना पड़ेगा जो पूरी फार्मा इंडस्ट्री के अंदर स्प्रेड है, वो है निगेटिविटी, ठीक है। आपको बहुत कम लोग ऐसे मिलेंगे फार्मा इंडस्ट्री के अंदर फील्ड में काम करते हुए जो आपको पॉजिटिव बातें बोलेंगे फार्मा के अंदर, ठीक है। मैं आपको एक रियल फैक्ट इसमें और बता देता हूँ, जितने लोग ये निगेटिव बात करते हैं उनसे अगर फार्मा के बारे में कुछ भी पूछ लो ना, उनको एबीसीडी कुछ पता नहीं होती है, ठीक है, पता कुछ नहीं होता, ज्ञान बहुत बांट रहे होते। तो ऐसे लोगों से दूरी बनाओ जिन लोगों के पास नॉलेज हो। वो हो सकता है आप ही कंपनी के एबीएम हो, हो सकता है दूसरे कंपनी के एबीएम या जेडबीएम हो, उनसे टच में रहो, उनसे कनेक्ट में रहो, कनेक्ट होके रहो, उनसे भी और नॉलेज ले सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ऐसा कोई रूल नहीं है कि मैं इस कंपनी में काम कर रहा हूँ तो इसी कंपनी के मैनेजर से मैं पूरा नॉलेज लूंगा या वही मुझे नॉलेज देगा। आपके फ्रेंड किसी दूसरी कंपनी में काम करता है, उसका बॉस बहुत अच्छा है, तो आप उनसे कनेक्ट हो सकते हैं, उनसे अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं, उनसे आप पूछ सकते हैं, आप ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला काम है निगेटिव पीपल से पीपल से दूर रहना। दूसरा काम है नॉलेजफुल लोगों का संगत करना, नॉलेजफुल लोगों को टच में रहना, प्रोसेस को पता करना। जैसे मैंने बताया कि जीएम के बाद ये बन जाता, जीएम बनने के लिए इतने सारे स्टेप को फॉलो करने पड़ते हैं। तो भाई आपको इस अंदर जो स्किल्स आएंगे वो स्किल्स आएंगे कैसे? कोई ना कोई आपको मेंटोर चाहिए, तो आपको सीनियर लोगों का सपोर्ट चाहिए होगा। तो उन सीनियर लोगों को टच में एक अपनी कम्युनिटी बिल्डअप करिए, जिसमें जिसमें आपके एबीएम्स हो, जिसमें आपके जेडबीएम हो, जिसमें आपके एनएसएम हो। ये आपको उनसे आपको मेंटोरशिप लेनी है, प्लस अपॉर्चुनिटी भी लेनी है, ठीक है। और आपका परफॉर्मेंस मैनेज करके रखना है ताकि जैसे अपॉर्चुनिटी मिली आपके परफॉर्मेंस के बेस पे, आपके नॉलेज के बेस पे आपको पिक कर लिया जाए, ठीक है। तो आपको एक मेंटोरशिप चाहिए, मेंटोरशिप के साथ साथ अपॉर्चुनिटी चाहिए, और अपॉर्चुनिटी आपको कौन देगा? वही सीनियर लोग जिनके टच में आप रहोगे, क्योंकि आपकी चीज़ें उनको एक्सप्लोर होती रहेंगी, ठीक है। इसके अलावा सेल्फ मोटिवेशन यहाँ पे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सेल्फ कई बार मैंने देखा कि बहुत सारा हम खुद डिप्रेस हो जाते हैं कि यार यहाँ कोई स्कोप नहीं है मार्केट में, गिव एंड टेक, डॉक्टर ने सभी अपने Medical Store को ओपन कर लिया, मतलब इस तरह की डे बाय डे में कंटिन्यूसली प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर और भी ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ जाए, राइट, ऐसा हो सकता है बिल्कुल। लेकिन अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड रखना और इस विजन के साथ, नहीं उधर मैं जा सकता हूँ, उस पार भी एक दुनिया है जहाँ मैं जा सकता हूँ। अगर आपके अंदर ट्रस्ट है ना, फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। आज मैं भी जैसे यहाँ सारी चीज़ें कर रहा हूँ, तो शुरू में जब मैंने किया था, स्टार्ट किया था यूट्यूब चैनल को भी, तो मुझे मालूम था मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मुझे मालूम था, पोटेंशियल पूरा मालूम था क्या कर सकता हूँ, आज मैं कर रहा हूँ, राइट। तो वो दो तीन साल पहले जब मुझे वो ट्रस्ट था तभी मैं कर पाया। अगर मुझे ट्रस्ट नहीं होता, शुरुआत में एक भी पैसा मुझे मिलता नहीं था, कोई वीडियो देखता नहीं था, तो, तो हम क्या करते थे, क्विट कर सकते थे। छः महीने एक साल तो ऐसे ही चला, कुछ नहीं हो रहा था। लेकिन क्या है कि हम क्विट कर सकते थे, लेकिन नहीं क्विट किया क्योंकि मुझे अपने ऊपर विश्वास था यहाँ कुछ हो सकता है। सेम ऐसे अगर आपको अपने ऊपर ट्रस्ट है ना फ्रेंड, तो आप उधर जा सकते हैं, उस गोले में भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे स्टेप्स थे फ्रेंड जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए। मेन है अपने लर्निंग को बढ़ाते रहिए, जो आपसे सीनियर लोग हैं उनके टच में रहिए, उनके नॉलेज में रहिए, उनसे पूछते रहिए, बस आप धीरे-धीरे ऑटोमेटिकली प्रमोट होते चले जाएंगे। अपनी परफॉर्मेंस को मेंटेन रखिए बस, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा, ठीक है। अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। Bye bye.